देखिए, इस क्लास में हम जानेंगे output device के बारे में, जो output device क्या होता है। आज हम जानेंगे output device के बारे में, जो output device में आते हैं monitors, printers, speaker, data projectors. तो अब चलते हैं monitor के बारे में पढ़ेंगे। Monitor क्या होता है? Monitor is a peripheral device which displays computer output on a screen. Monitor क्या है? यह एक output device है जो screen पर output दिखाता है। Screen output is referred to as soft copy. जो screen पर output देखते हैं उसे हम बोलते हैं soft copy. Monitor दो प्रकार के होते हैं। वैसे monitor देखा जाए तो पांच प्रकार के होते हैं, पांचों पे अभी चर्चा करेंगे, लेकिन जनरली हम जानते हैं monitor दो प्रकार के होते हैं, CRT and LCD। लेकिन अभी जो हमारे पास में monitor आ रहे हैं वो पांच प्रकार के आ रहे हैं। चलिए आज पांचों प्रकार देख लेते हैं monitor के। तो पहले हम CRT के बारे में जानेंगे, उसके बाद LCD के बारे में जानेंगे। C R, CRT क्या होता है उसको डिटेल में जानते हैं। यह एक आयताकार बॉक्स की तरह दिखने वाला monitor होता है। इसे desktop computer के साथ output देखने के लिए प्रयोग करते हैं। यह आकार में बड़ा तथा भारी होता है। इसकी screen के पीछे की तरफ phosphorus की एक परत लगाई जाती है। इसमें एक electron gun होती है। CRT में एनालॉग डेटा को electron gun के द्वारा monitor की screen पर भेजा जाता है। Electron gun analogue data को इलेक्ट्रॉन्स में परिवर्तन करता है तथा इलेक्ट्रॉन क्षैतिज प्लेट्स के बीच में होता है तथा phosphorus screen पर टकराती हैं। इलेक्ट्रॉन्स screen पर जिस तरह टकराती हैं उस जगह का phosphorus चमकने लगता है और चित्र दिखाई देने लगता है। ये था CRT के बारे में। अगला जानेंगे LCD। LCD का फुल फॉर्म होता है liquid crystal display. LCD एक प्रकार की अधिक प्रयोग में आने वाली output device है। यह CRT की अपेक्षा काफ़ी हल्का किंतु महंगा output device है। इसका प्रयोग लैपटॉप में, नोटबुक में, पर्सनल कंप्यूटर में, डिजिटल घड़ी में आदि में किया जाता है। LCD में दो प्लेट होते हैं, इन प्लेटों के बीच में एक विशेष प्रकार का द्रव्य लिक्विड भरा जाता है। यह प्लेट के पीछे एक प्रकाश निकलता है तो प्लेट के अंदर के द्रव्य एलाइन होकर चमकते हैं, जिससे चित्र दिखाई देने लगता है। तीसरा जो अभी आया है मार्केट में वो है LED. LED का फुल फॉर्म होता है लिक्विड इमिटेड डायोड, अर्थात हम बोल सकते हैं लाइट इमिटेड डायोड। LED एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, आउटपुट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। यह एक आउटपुट डिवाइस है। इसका प्रयोग कंप्यूटर में प्राप्त आउटपुट को देखने के लिए करते हैं। यह आजकल घरों में टेलीविज़न की तरह प्रयोग किया जाता है। इसके अंदर छोटे छोटे LEDs लाइट इमिटेड डॉट्स लगे होते हैं। यह विद्युत धारा इन LED से गुजरते हैं तो ये LEDs चमकने लगता है और चित्र LED के, के स्क्रीन पर दिखाई देता है। LEDs मुख्य रूप से लाल प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, किंतु आजकल LED लाल, हरा और नीला प्रकाश भी उत्पन्न करते हैं। यह सफ़ेद प्रकाश भी उत्पन्न कर सकते हैं। इन सभी रंगों के संयोग से विभिन्न रंग के चित्र LED में दिखाई देते हैं। LCD और LED में थोड़ा अंतर है। वो अंतर क्या है? जब हम LCD पे तिरछे देखते हैं तो निगेटिव बनने लगता है, लेकिन LED पे जब हम तिरछा भी देखते हैं तो उसमें निगेटिव नहीं बनता है। ठीक उसी तरह से जैसे कि CRT में निगेटिव नहीं बनता है, ठीक उसी तरह से LED में निगेटिव नहीं बनता है। अब जो मॉनिटर आ रहा है वो एक नया और मॉनिटर आया है हमारे पास में, वो है 3D monitor. 3D monitor एक आउटपुट डिवाइस है। इसका प्रयोग आउटपुट को तीन डायमेंशनल अर्थात थ्री डायमेंशनल 3D में देखने के लिए करते हैं। यह दो डायमेंशन मॉनिटर की अपेक्षा ज़्यादा स्पष्ट और साफ चित्र दिखता है। यह चित्र को 3D monitor में देखते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि यह चित्र बिल्कुल वास्तविक चित्र है। अब नया एक और आया है जिसको बोलते हैं TFT, thin film transistor.
और एक्टिव मैट्रिक्स एक प्रकार की Output Devices हैं। TFT में एक Pixel को कंट्रोल करने के लिए एक से चार ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। ये ट्रांजिस्टर पेसिव मैट्रिक्स की अपेक्षा screen को काफ़ी तेज, चमकीला, ज़्यादा कलरफुल बनाते हैं। यह Output Devices की मुख्य बातें ये हैं कि हम इनमें बने चित्र को विभिन्न कणों, एंगलों से भी देख सकते हैं, जबकि अन्य मॉनिटर में यदि विभिन्न एंगल से चित्र देखने पर चित्र स्पष्ट दिखाई नहीं देते हैं। TFT अन्य Monitors की अपेक्षा महंगा लेकिन काफ़ी अच्छी क्वालिटी का चित्र डिस्प्ले करने वाला Output Devices है। आज हमने जाना मॉनिटर के बारे में। तो मॉनिटर आपने देखा पांच प्रकार के होते हैं, CRT, LCD, LED, 3D Monitor और TFT Monitor। अब अगले क्लास में हम जानेंगे प्रिंटर्स के बारे में। आज के लिए इतना ही।